Hello students, welcome to Faisal Concepts. Students, आज के लेक्चर में जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Number System और Coding System. Number System में हमारे पास जो डिफरेंट नंबर सिस्टम्स आ जाते हैं, decimal number system, binary number system, octal number system, hexa number system, hexadecimal number system. अब क्या है कि इसमें हम इनके कन्वर्जेंस भी डिस्कस करेंगे, इनकी एडिशन भी डिस्कस करेंगे, इनकी सब्ट्रैक्शन भी डिस्कस करेंगे और जो Coding System में हम उसमें एस की टू कोड्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं हमारे पास जो Number System है। तो देखिए, अब हम Number System में अब हम देख लेते हैं कि हमारे पास है decimal and binary number systems. अब इसमें क्या होता है कि डेसिमल की जो, अ, बेस वैल्यू होती है that is 10, और हम अमूमन जो ह्यूमन बीइंग्स होते हैं वो इसको यूज़ करते हैं। जो हमारे पास 0 टू 9 है वो हमारे पास आ जाते हैं डेसिमल Number System के अंदर। अब अगर हम बाइनरी Number System की बात कर लेते हैं तो बाइनरी Number System में जो हमारी जो कंप्यूटर की लैंग्वेज है उसकी जो बेस वैल्यू है that is 2। इसके अंदर दो ही हमारे पास नंबर आ जाते हैं और वो है 0 एंड 1, राइट। तो इसको कंप्यूटर की लैंग्वेज में अमूमन बिट्स कहा जाता है इन दो बाइनरी डिजिट्स को। अब अगर हम आ जाते हैं कन्वर्जेंस के ऊपर, डेसिमल को बाइनरी में हम किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। अब अगर आपके पास कोई भी वैल्यू है तो आपने क्या करना होगा, उसका एलसीएम ले लेना होगा, उसको 2 से डिवाइड कर दे-, देना होगा। तो 2 से एलसीएम लेके आप देख सकते हैं कि आप यहाँ पर देखें कि 25 को डेसिमल में था, हमने उसको कन्वर्ट कर दिया है 2 की बेस में, बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया है। और वो किस तरह से किया है कि उसका एलसीएम ले लिया है हमने 2 के साथ। तो वो अब देखें आपने वैल्यूज़ जो है किस तरह से लेनी है कि नीचे से जो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है वहाँ से और लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट ऊपर तक, नीचे से बॉटम से आपने वैल्यूज़ लेनी है और यहाँ पर उसको पुट कर देना है। तो इस तरह से आप कन्वर्जन कर सकते हैं डेसिमल टू बाइनरी में। अब बाइनरी टू डेसिमल आप किस तरह से कन्वर्जन कर सकते हैं, उसमें क्या है कि आपने पावर्स लेनी होंगी, राइट। अब पावर्स आप किस तरह से लेंगे कि अब देखें, अब आपने बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो आप यहाँ पर यूज़ करेंगे 2 और स्टार्ट करेंगे 2 रेज टू पावर 0 से, और जितने आपके यहाँ पर अब देखें कि डिजिट्स कितने हैं तो 1 2 3 4। अब आपके जो है 4 डिजिट्स थे यहाँ पर 0 के बाद, तो आप 4 तक जाएंगे, फिर इनकी पावर्स ले लेंगे तो 16 प्लस 8 2 0 प्लस 0, राइट। अब इसको ना इसके साथ आपने मल्टीप्लाई भी तो करना है ना, तो 0, तो आगे जाके देख लेते हैं कि हमारे पास आ जाता है 25 10। अब हमने उसको वापस उसमें कन्वर्ट कर दिया है, राइट। समझ आ गई आपको? अब देखिए आपने पावर्स ले ली टू की, जितने भी डिजिट्स हैं वहाँ तक आपने जाना है। यहाँ आपने डिजिट्स लिख ली, राइट। अब यहाँ पर आपने लिख दिया है ज़ीरो से स्टार्ट करना है और जितने डिजिट्स हैं वहाँ तक जाना है। तो यहाँ पर ज़ीरो के बाद फोर डिजिट्स थे तो फोर तक गए और फिर आपने इन डिजिट्स के साथ ना इसको मल्टीप्लाई करना है। मतलब यहाँ से ज़ीरो आएगा टू की, यहाँ से वन आएगा, टू की पावर ज़ीरो वन होती है तो वन मल्टीप्लाई वन, यहाँ से टू की पावर वन तो टू, तो यहाँ two multiply zero zero, four, four multiply zero zero, eight, eight multiply one eight, यहाँ से सिक्सटीन, सिक्सटीन मल्टीप्लाई वन सिक्सटीन, सबको सम कर दिया, ट्वेंटी फाइव की पावर हमारे पास आ गई टेन। तो इस तरह से आप बाइनरी को भी कन्वर्ट कर सकते हैं डेसिमल में। अब अगर हम बात कर लेते हैं हेक्सा डेसिमल सिस्टम की, तो इसकी जो बेस वैल्यू होती है वो सिक्सटीन होती है। इसमें अब क्या होता है कि ज़ीरो टू फिफ्टीन हमारे पास इसमें डिजिट्स इन्वॉल्व होते हैं और यहाँ पर आप देखें कि बाइनरी में डेसिमल की वैल्यूज़ गिवन है, लेकिन यहाँ पर एक और ट्रिक जो होती है वो ये है कि जब आप टेन से ऊपर चले जाते हैं तो आप फिर उनको अल्फ़ाबेट से रिप्रेजेंट करते हैं till fifteen, A B C D E and F. बस ये एक ट्रिक आ जाती है और इसमें की जो बेस वैल्यू है वो सिक्सटीन है। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि हम बाइनरी और हेक्सा की कन्वर्जन किस तरह से कर सकते हैं। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पर अब ये टेबल है ना, अब यहाँ पर हर एक डेसिमल की बाइनरी वैल्यू गिवन है और हेक्सा वैल्यू भी गिवन है। तो यहाँ पर आप देखें कि आपको कुछ ना, ये बाइनरी में गिवन है, राइट। तो आपने क्या करना होगा कि फोर फोर बिट्स आपने सेलेक्ट करने हैं राइट साइड से। यहाँ से सेलेक्ट किए ज़ीरो वन ज़ीरो वन, फिर आपने सेलेक्ट किए ये आ गया आपके double one double one, one double zero one. तो अब आपने क्या करना होगा कि ये अब यहाँ पर देखें कि तो ये zero one zero one five है, राइट। तो उस टेबल में डबल वन डबल वन जो है वो एफ है और ये तो अब ये आपकी वैल्यू आ जाएगी नाइन एफ फाइव। तो ये आपकी वैल्यू आ गई आपके पास हेक्सा में, राइट। अब अगर हम क्या करते हैं कि इसी हेक्सा को हम दोबारा से बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वो किस तरह से करेंगे, वो भी इसी तरह से करेंगे कि अब आपने तीनों को डिवाइड कर दिया, टू नाइन बी सेपरेट कर दिया, बी की वैल्यू आपने लिख दी, नाइन की वैल्यू बाइनरी में लिख दी, टू की वैल्यू आपने बाइनरी में लिख दी। वो कहाँ से लिखी, इस टेबल से लिखी, राइट। तो आपने इस तरह से बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कन्वर्जन किस तरह कर सकते हैं और हेक्सा टू बाइनरी कन्वर्जन आप किस तरह से कर सकते हैं। अब देखें कि अगर आप डेसिमल से जो है बाइनरी में, डेसिमल से हेक्सा में कन्वर्जन करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या होगा कि सबसे पहले आपको बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, पड़ेगा अपने डेसिमल को। तो पहले आप जो है उसको टू से डिवाइड करेंगे और फिर जो है बाइनरी को आप कन्वर्ट करेंगे हेक्साडेसिमल में। सेम उसी तरह से टेबल से आप वैल्यूज़ लेंगे और उसको हेक्सा में कन्वर्ट कर देंगे, राइट।
फिर यहाँ पर है कि आप किस तरह से हेक्सा को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आप अभी देखें, अगर एक सिस्टम के दरमियान में एक और आप हेक्सा को डेसिमल में करना है तो दरमियान में आपके पास बाइनरी भी आ जाता है, राइट। तो अब आपने क्या करना होगा कि पहले उसको बाइनरी में कन्वर्ट करना होगा और फिर जो है बाइनरी से आपने उसको डेसिमल में कन्वर्ट करना होगा। वो आप किस तरह से कर सकते हैं, उसकी आप पावर ले लें या उसकी जो वैल्यू है वो डायरेक्टली भी आप वहाँ पर पुट कर सकते हैं, राइट। तो इस तरह से आप अपने हेक्सा को डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब अगर हमने दो नंबर की एडिशन करनी है तो यहाँ पर आप देखें कि नाइन प्लस ई, तो अब ई जो है ना that is fourteen, अब वो फोर्टीन के इक्वल होता है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे कि इसका जो एक ऊपर है वो कैरी चला जाएगा आगे जाके। अब डी और बी, अब डी और बी को ऐड करेंगे आप, फिर जो है आगे जाके वो कैरी चला जाएगा ऊपर। यहाँ पर अब देखें, यहाँ पर एक कैरी था three plus four plus one carry, तो यहाँ पर एट आ गया। अब नाइन प्लस टू तो ये इलेवन बनता है, लेकिन अब हेक्सा है तो आप इलेवन नहीं लिखेंगे, बी से रिप्रेजेंट करते हैं हम इलेवन को, तो यहाँ पर वो बी आ जाएगा। तो इस तरह से आप एडिशन कर सकते हैं। सब्ट्रैक्शन की अगर बात कर लेते हैं तो सब्ट्रैक्शन में क्या होता है कि अब देखें आप सब्ट्रैक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, F, F is fifteen, fifteen minus eight हमारे पास सेवन आ गया, राइट। अब यहाँ पर जो इसका जो कैरी आप लेंगे ना, अब nine minus B, nine minus eleven वो हम नहीं कर सकते, तो पहले हम ऊपर वाली वैल्यू को ग्रेटर बनाएंगे। वो कैसे बनाएंगे, वो हम ऐसे बनाएंगे कि आप देखें कि हमने क्या किया कि हम यहाँ से जो फाइव है ना उससे एक कैरी ले लेंगे, तो फाइव इसको कैंसिल, ये फोर हो जाएगा। नाइन में जब ऐड करेंगे तो नाइन में अब आपने वन नहीं ऐड करना या टेन नहीं ऐड करना, बल्कि सिक्सटीन ऐड करना है, क्योंकि हेक्सा की सब्ट्रैक्शन है। तो जो कैरी होगा उसका वेट सिक्सटीन के इक्वल होगा। तो जब आप उसको ऐड कर लेंगे और उसको फिर नाइन प्लस सिक्सटीन अगर आप करें तो आपके पास आता है twenty five. Twenty five minus eleven करें आप, बी जो है वो इलेवन है, तो आपके पास आ जाता है फोर्टीन। फोर्टीन की वैल्यू क्या होती है वो ई, तो आप यहाँ पर ई लिख देंगे और four minus two two, two E seven आपके पास आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप हेक्सा नम-, हेक्सा डेसिमल नंबर की, हेक्स नंबर्स की आप, अ, सब्ट्रैक्शन भी परफॉर्म कर सकते हैं। अब ये तो हमारे पास हो गया Number System. अब हमने बात की थी हम Coding System की भी बात करेंगे। Coding System हमारे पास अब एस की टू हमारे पास कोड्स होते हैं जो हमारे पास ये नंबर ज़ीरो टू नाइन हम यूज़ करते हैं, राइट। सो सारे जो हमारे पास होते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट के होते हैं। अब जो हमने हेक्साडेसिमल में यूज़ कर लिए थे ए बी सी डी, तो उनको हम कहते हैं कि ये हमारे पास एस की टू कोड्स होते हैं, राइट। तो हम अब देखें आगे चल के हम इसको मज़ीद भी डिस्कस करेंगे, बस अभी सिर्फ आपने इसको समझ लेना है कि हमारे पास एस्की टू कोड्स कौन से होते हैं, राइट। अब हेक्सा है, अब उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं ए बी सी डी, तो ये हमारे पास एस्की टू कोड्स होते हैं। अमूमन आपके पास इसका एक टेबल भी गिवन होता है अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए, लेकिन आपने बस सिर्फ अंडरस्टैंडिंग रखनी है कि हमारे पास ये को, को जो Coding System है वो कौन सी सिस्टम होती है। तो ये था हमारे पास Number System और coding system. I hope so आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।